चलो जी, तो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पे आपके आते हैं। हाँ जी यार का बताइए। तो
लास्ट क्वेश्चन को पहले देखिए, वो जो सीक्वेंस सीरीज का रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस।
जी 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 हाँ, consider Taylor series expansion of the function, this is a power series, this is the power of this। अच्छा वैसे लिख दिया इसने, कॉमा लगाना चाहिए बीच में ना। हम्म, मतलब थ्री बाई टू के अलोंग एक्सपैंड किया है। Then radius of convergence of the series. अच्छा तो एन क्या है, एन निकाले हो तुम?
वही तो समझ नहीं आया सर, मतलब एन को किस तरह से निकालूँगा। वो वो जो मतलब जो सीरीज दिया हुआ, मतलब जो फंक्शन है उससे तो मतलब सर कैसे आएगा। अगर मैं सोच लो कि one by x minus one का expansion into x minus one by x minus two का एक्सपेंशन, तो तो सर मतलब बहुत ही मतलब क्रिटिकल हो जा रहा है।
हम्म हम्म इसका डोमेन क्या है इस फंक्शन का? ये फंक्शन जो होगा ये है ना थ्री बाई टू है,
हम्म।
तो बताओ ये गैप कितना है, ये डिस्टेंस कितना है?
One point point five point five.
यही आंसर है।
मतलब कैसे हुआ, मतलब ये समझ नहीं आ रहा कि हम तो हमें तो पता होता है कि one by r equals to lim sup of n to the power
हम्म। हाँ लेकिन वो अप्रोच लगाने में बहुत लंबा होगा, वो यहाँ से दिख रहा है। तुम्हें पता है, जैसे एक दो चलो एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे तुम जानते हो one upon one minus x, इसका एक्सपेंशन क्या लिखते हैं हम लोग?
one n to the
ये होता है ना शायद वन से इन्फिनिटी, या उल्टा वो लिख सकते हो,
नहीं
Summation x की power n minus one होता है।
sir, one minus one by
माइनस टू वाले का होता ना ये। हम्म, अब सही है।
हाँ हाँ। हाँ।
चलो तभी ज़रा इसकी बात करते हैं। तो यहाँ एन जीरो से स्टार्ट हो जाएगा, है ना। तो ये माइनस टू मतलब इसका है वन माइनस एक्स, ये बताओ, ये जो फंक्शन है ये कहाँ कहाँ कंटिन्यूअस है, डिफाइंड है, मतलब ये बताओ। ये one, one upon one minus x का होल स्क्वायर है, राइट,
हाँ। हाँ, मतलब वन छोड़ के हर पॉइंट पर रियल नंबर पर कंटिन्यूस।
डिफाइंड है, तो ये वन पे डिफाइंड नहीं है, तो वन से इन्फिनिटी तुम डोमेन ले सकते हो या माइनस इन्फिनिटी से वन, है ना।
हम्म।
तो अगर इसको तुमने यहाँ तो इन्होंने एक्चुअली इसने क्या किया है मैं बता रहा हूँ, इसने जो आंसर दिया ना एक्स डोमेन वन से टू कंसिडर किया हुआ है एक्चुअली। तो जब x minus one, x minus three by two करोगे ना तो क्या आएगा, यही है। So mod x minus three by two less than r, तुम्हें याद होगा वो approach, r is the radius of convergence, then we write x minus a, अगर ए के अबाउट लिखा है, less than r is the domain of convergence, ऐसा क्लास में बताया होगा।
हम्म।
तो ये उस फॉर्म में ब्रेक कर रहा हूं।
हम्म।
अब देखो तो x minus a less than r, what is your r, this r is the radius of convergence. अच्छा तुम सोच रहे होगे कि हम आगे क्यों नहीं ले सकते, पीछे क्यों नहीं ले सकते, है ना। तो एक्चुअली अदरवाइज वो इन्फिनिटी पे चली जाएगी जब एक्स लार्ज होगी ना, तो ये कन्वर्ज करेगी जब एक्स वन और टू के, क्योंकि थ्री बाई टू के बीच इसने, इसने एक्सपैंड किया थ्री बाई टू, टू से इन्फिनिटी भी में भी कंटिन्यूअस है ये फंक्शन, माइनस इन्फिनिटी से वन में भी कंटिन्यूअस है ये फंक्शन, और वन से टू के बीच में भी कंटिन्यूअस है। टू पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी है zero and, uh, one and two, तो वन टू पे कंटिन्यूअस नहीं ना, डिफरेंशिएबल भी नहीं है, है ना। तो ये तो उसमें उस रीजन में तुम लिख नहीं पाओगे क्योंकि वो डिफरेंस मतलब टेलर सीरीज एक्सपेंशन का कंडीशन क्या था कि function should be infinitely differentiable at that point या एटलीस्ट इन दैट डोमेन। तो ये जो थ्री बाई टू है ना, ये जो थ्री बाई टू तुम्हारा है, this lies in this interval, मतलब ये फंक्शन वन और टू पे डिसकंटिन्यूअस है, ठीक है ना। So domain you could have considered this और दिस और दिस, एक्सक्लूडिंग वन एंड टू। तो कॉन्टिन्यूअस डोमेन लेंगे, जो डोमेन लेंगे तो यहाँ पे डोमेन जो होगा क्योंकि थ्री बाई टू इस बीच में है, सो डोमेन इज वन से two, this is the domain of this function. और in this domain this function has a power series expansion, ये है। अब इसने यहाँ वन इसके थ्रू दे दिया है, तो इसके थ्रू इसीलिए दिया so that you can find. तो यहाँ से x minus three by two कर दिया तो इससे आगे, तो इस तरीके से आ गया जो डोमेन ऑफ कन्वर्जेंस हम निकालते थे, यहाँ से रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस दी है। एक्चुअल डेफिनेशन तो यहीं से आता है ना कि function converges for this then r is the radius of convergence, definition.
अच्छा, हाँ हाँ हाँ।
डेफिनेशन यहाँ से, वो बाद में थ्योरम बनता है वो जो तुम जानते हो, ये डेफिनेशन है, ये चीज है कि जहाँ कन्वर्ज करेगी अगर एक अबाउट एक्सपैंड कर रहे हैं तो, है ना, हमने ये कहा था ना वहां पे कि series a n x minus a की power n converges for mod x minus a less than equal to r, जो कि मैक्सिमम पॉसिबल आर हो सकता है, then r is the radius of convergence, ये है। सो जो largest value of r possible है that is the radius of convergence.
Okay sir, got it.
Hmm, नेक्स्ट जो है तुम्हारा हम्म और किसी का रह गया? चलो एक दो क्वेश्चन तुम्हारे बता देते हैं।